खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।
लॉकडाउन के बीच आजकल आप सब अपने अपने घरों पर अपने तरीकों से टाइम पास कर रहे होंगे। आप टीवी पर news देखते होंगे, गेम खेलते होंगे या मोबाइल पर सोशल मीडिया पर एक्टिव रहते होंगे। सोशल मीडिया पर तमाम खबरों के बीच आपने कहीं ना कहीं PM cares fund से संबंधित पोस्ट भी देखे होंगे, जिनमें कुछ लोग PM cares fund में गड़बड़ घोटाले की बात कर रहे हैं। कोरोना वायरस के संकट के चलते देश में लॉकडाउन लगाया गया और इस लॉकडाउन के बीच देश के प्रधानमंत्री ने PM cares fund की घोषणा की, जिसकी फुल फॉर्म है Prime Minister Citizen Assistance and Relief in Emergency Situation Fund. यानी आज देश में ऐसे हालात पैदा हो गए हैं कि सरकार नागरिकों से वित्तीय सहयोग की अपील कर रही है, जो गलत नहीं है, क्योंकि इस वैश्विक महामारी के चलते देश की अर्थव्यवस्था आईसीयू में है, जिसका असर आपको आने वाले वक्त में देखने को मिल सकता है। इसलिए राष्ट्र हित में सभी देशवासियों को सरकार का साथ देना चाहिए। लेकिन खबर यह है कि इस PM cares fund पर सवाल उठ रहे हैं। लोग कह रहे हैं कि जब देश में प्रधानमंत्री राष्ट्रीय राहत कोष यानी PMNRF मौजूद था तो एक नए फंड की जरूरत क्यों पड़ी। कुछ विपक्षी पार्टियों के नेता ये भी आरोप लगा रहे हैं कि PM cares fund में पारदर्शिता नहीं है। लेकिन खबर तो खबर होती है, उसे सच मानना या ना मानना देखने वाले पर निर्भर करता है। इसलिए राष्ट्रीय हित में लोग दान किए जा रहे हैं। 25 करोड़ रुपए देने वाले अक्षय कुमार से लेकर 1500 करोड़ रुपए देने वाले टाटा ग्रुप तक सब PM cares fund में दान कर रहे हैं। दानदाताओं का मानना है कि कोरोना वायरस से मिलकर लड़ना है और इस लड़ाई को जीतने के लिए सरकार के पास फंड होना जरूरी है, तभी इस वैश्विक महामारी से जीता जा सकता है। PM cares fund पर क्या कुछ सवाल उठ रहे हैं और कौन उठा रहा है, दिखाएंगे आपको एक छोटे से ब्रेक के बाद।
भगत चंद्रा हॉस्पिटल विश्व की सभी आधुनिक और बुनियादी सुविधाओं से परिपूर्ण एक world class multi speciality hospital. Mahavir enclave Palam Dabri road पर स्थित साउथ वेस्ट delhi का एकमात्र मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल, जहां 24 घंटे आपकी सेवा में उपलब्ध हैं वेल क्वालिफाइड डॉक्टर्स और हेल्पिंग स्टाफ। डॉक्टर CM भगत द्वारा स्थापित भगत चंद्रा हॉस्पिटल, आपकी सेहत का ख्याल रखना ही इसकी प्राथमिकता है, वो भी अफोर्डेबल रेट्स में।
ब्रेक के बाद आपका स्वागत है। PM cares fund पर कांग्रेस नेता शशि थरूर ने सवाल खड़ा किया। उन्होंने Twitter पर कहा, PM cares fund transparent यानी पारदर्शित नहीं है। अगर इतनी ही जरूरत थी तो पहले से चल रहे पीएम रिलीफ फंड का नाम ही बदल देते। शशि थरूर ने आगे लिखा कि प्रधानमंत्री कार्यालय को इस बात की सफाई देनी चाहिए। पूर्व कांग्रेस सांसद उदित राज ने सरकार पर जुबानी निशाना साधते हुए पूछा कि पीएम रिलीफ फंड पहले से है तो PM cares fund की जरूरत क्यों पड़ी। जिस समय पीएम केयर्स की घोषणा हुई थी उस समय पीएम की website पर उस खाते का ब्यौरा दिया गया था, जिसकी मदद से लोग पेमेंट ट्रांसफर कर सकते थे। इसमें खाता नंबर, बैंक खाते का आईएफएससी कोड और स्विफ्ट कोड दिया गया था।
बता दें, स्विफ्ट कोड उसी लेन देन में इस्तेमाल किया जाता है जो अंतर्राष्ट्रीय होते हैं। मतलब कोई भारत के बाहर से आपके खाते में पैसा डालना चाहे तो उसके लिए स्विफ्ट कोड की ज़रूरत होती है। यानी पीएम केयर्स को शुरू करते ही विदेशों से फंडिंग का रास्ता भी खोला गया, लेकिन बाद में प्रधानमंत्री की website पर मौजूद पीएम केयर्स के डोनेशन विंडो में से स्विफ्ट कोड हटा दिया गया। इसके साथ ही एक और बड़ी बात कही जा रही है, पीएम केयर्स में प्रधानमंत्री, वित्त मंत्री, गृह मंत्री और विदेश मंत्री ट्रस्ट के सदस्यों में शामिल हैं, लेकिन ये साफ नहीं किया गया कि इसके बाकी सदस्य कौन हैं। ना ही इसकी कोई नोटिफिकेशन जारी की गई जिससे सारी जानकारी जनता के सामने आ जाए। प्रधानमंत्री राहत कोष में जो भी चंदा दिया जाता था उस पर किसी किस्म का टैक्स नहीं लगता था, लेकिन पीएम केयर्स में शुरुआत में ऐसी व्यवस्था नहीं थी। 27 मार्च को पीएम केयर्स में इनकम टैक्स से छूट का सर्टिफिकेट भी दिया गया, यानी पीएम केयर्स में दान कीजिए, आपको इनकम टैक्स में 50% की छूट मिलेगी। कोरोना वायरस के संकट के बीच विपक्ष लगातार सरकार को घेरने की कोशिश कर रहा है। कुछ लोग ये भी सवाल पूछ रहे हैं कि PM cares fund CAG audit के दायरे में क्यों नहीं आता, लेकिन ये वक्त आरोप प्रत्यारोप का नहीं है, बल्कि कोरोना वायरस से मिलकर लड़ने का है। India time 24 news के लिए delhi से परवीन की रिपोर्ट।
खबरों से खबरदार रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन।